दोस्तों, जैसे फायर tv ऑपरेटिंग सिस्टम का जैसे लग रहा है सेल चालू है, शुरुआत की onida ने, उसके बाद आया akai और उसके बाद मकाई, सॉरी मकाई नहीं, Amazon Basics, Amazon Basics, जी हाँ दोस्तों आपने सही सुना, Amazonbasics ने उनकी tv लॉन्च कर दी है जो फायर ऑपरेटिंग सिस्टम के साथ आने वाली है। और आज के वीडियो में उसी के बारे में बात करूंगा और साथ ही साथ आपको बताऊंगा ये कंपैरिजन, जहां पे हम लोग एक तरफ देखेंगे akai की tv, onida और Amazonbasics, ये तीनों tv को मैं कंपेयर भी करूंगा और आपको बताऊंगा कौन सी tv आपको लेनी चाहिए। तो वीडियो होने वाला बहुत ही धमाकेदार और शुरुआत टू एंड जरूर देखना। तो वीडियो को शुरू करते हैं, लेकिन उसके पहले अगर हमारे चैनल पर आप पहली बार विजिट किया तो सब्सक्राइब का बटन दबा दीजिए, घंटी बजाइए टरना। शुरुआत करते हैं वीडियो की। नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है राकेश, आप देख रहे हो happy guide. Let's get started. तो दोस्तों बात कुछ ऐसी कि यहाँ पे जो फायर ऑपरेटिंग सिस्टम है, फर्स्ट आई थी tv onida की, जहां पर onida ने कोलैबोरेट किया था amazon के साथ, और उसके बाद आया akai, akai ने भी amazon के साथ कोलैबोरेट किया और फायर tv लेकर आ गया है। उसके बाद amazon ने सोचा भाई कि ये दोनों ब्रांड को मैं क्यों आ, बोलते ना अपनी tv सेल करने दूं, या फिर मैं खुद ही एक tv बनाता हूं अपने ब्रांड से और अपने ब्रांड से ही बेचूंगा। और ये उसकी बिजनेस स्ट्रैटेजी थी। और यहाँ पे वही सोचकर उसने आज फाइनली Amazonbasics के नाम पे ये फायर ऑपरेटिंग सिस्टम की tv लॉन्च कर दी है। यहाँ पे amazon ने अपना ब्रांड नाम तो मार्केट में लाया ही और साथ ही साथ एक कदम आगे जाके tv में कुछ खास भी किया है। तो अब यहाँ पे मैं आपको क्विकली बता देता हूं इस Amazonbasics के वेरिएंट्स और कुछ specification. तो यहाँ पे बात करें इस tv के वेरिएंट्स के बारे में, तो यहाँ पे तीन वेरिएंट्स आपको देखने मिलने वाले हैं, जहां पे 43 होगा, 50 और 55। और बात कर लें यहाँ पे कुछ specification के बारे में, तो ये tv आती है 4K resolution के साथ, which is really amazing. इसी के साथ ही साथ यहाँ पे आपको ए प्लस ग्रेड का पैनल देखने मिल जाएगा। वीए है या आईपीएस अभी तक ये चीज क्लियर नहीं हुई है। इसी के साथ ही 60 हर्ट्ज का रिफ्रेश रेट है, डायरेक्ट एलईडी बैकलाइटिंग सोर्स देखने मिल जाएगी। और यहाँ पे एक लेवल जो आगे जाके किया है उसने, यहाँ पे आपको इस tv में डॉल्बी विजन का भी सपोर्ट दिया गया है। इसी के साथ ही एच डी आर टेन और एच एल जी का भी सपोर्ट देखने मिल जाएगा इस tv में। और जहां तक सवाल है tv के ब्राइटनेस रेट्स और कॉन्ट्रास्ट रेशियो के बारे में, तो एग्जैक्ट वैल्यू अभी तक amazon ने अनाउंस नहीं किया है। इसके, इसी के साथ ही बात करें इस tv के ऑडियो आउटपुट के बारे में, तो यहाँ पर 20 वॉट का ऑडियो आउटपुट आपको सुनने को मिलेगा। साथ ही साथ यहाँ पे डॉल्बी एटमॉस का भी सपोर्ट है, which is really again a good thing. इसी के साथ ही साथ बात करें ऑपरेटिंग सिस्टम के बारे में, तो फायर tv ऑपरेटिंग सिस्टम के साथ तो tv आ रही है। साथ ही साथ यहाँ पे क्वाड कोर प्रोसेसर भी लगाया गया है और जो जीपीयू दिया गया है माली, माली जी थर्टी वन एम पी टू दिया गया है। और जहां तक सवाल है tv के कनेक्टिविटी के बारे में, तो यहाँ पे इस tv में आपको तीन एच डी एम आई पोर्ट और दो यूएसबी पोर्ट देखने मिल जाएंगे। ब्लूटूथ 5.0 दिया गया है, डुअल बैंड वाईफाई का सपोर्ट आपको इस tv में देखने मिल जाएगा। तो ये सारे कनेक्टिविटी फीचर्स के साथ आ रही है tv. इसी के साथ ही साथ बात करें कुछ Smart Features के बारे में, तो ये tv अलेक्सा इंटीग्रेशन के साथ तो आ ही रही है, जैसा आपने onida और akai में भी देखा था। इसी के साथ ही साथ आपको स्क्रीन मिररिंग का भी फीचर आपको देखने मिल जाएगा इस tv में। दोस्तों ये सारी specification इस tv की। अब यहाँ पे बात करें सबसे इंटरेस्टिंग चीज और सबसे इंपॉर्टेंट चीज एक इंडियन कस्टमर के लिए होती है tv की प्राइसिंग। और यहाँ पे इस tv की प्राइसिंग है 43 इंच की एग्जैक्ट प्राइसिंग अभी तक अनाउंस नहीं की है। उसी के बाद बात करें 50 इंच की तो यहाँ पे 30,000 के अराउंड आपको ये tv देखने को मिलने वाली है। इसी के साथ ही बात करें लास्ट वेरिएंट जो 55 इंच का है वो उसकी प्राइसिंग 35,000 रखी गई है। मतलब प्राइसिंग बहुत ही बढ़िया है। और इसी के साथ ही साथ कुछ कार्ड वगैरह का इस्तेमाल करोगे ऑफर्स वाले तो आपको 10% या 15% का अच्छा डिस्काउंट भी मिल जाएगा। तो काफी अच्छा पैकेज निकल के आ रहा है। डॉल्बी विजन और डॉल्बी एटमॉस का सपोर्ट दिया गया है, तो पिक्चर क्वालिटी और अच्छा एक्सपीरियंस आपको देखने को तो मिलने वाला ही है इस tv में। और दोस्तों अब समय आ गया है ये तीनों tv को कंपेयर करने का। तो एक तरफ रख लेते हैं onida की tv, akai और यहाँ पे Amazon Basics. तो यहाँ पे अगर तीनों ही tv को मैं कंपेयर करूँ तो यहाँ पे सबसे पहला डिफरेंस होगा रेजोल्यूशन का, जहाँ पे onida और akai आपको देते हैं फुल एचडी का रेजोल्यूशन, वहाँ पे आपको Amazon Basics दे रहा है आपको 4K का रेजोल्यूशन। इसी के साथ ही साथ Amazonbasics की जो tv है यहाँ पे आपको डॉल्बी विजन और डॉल्बी एटमॉस का सपोर्ट देखने मिलेगा। दूसरी तरफ बात करें ये दोनों tv में यहाँ पे आपको डॉल्बी विजन तो नहीं है। इसी के साथ ही साथ यहाँ पे डॉल्बी एक में दिया जा रहा है डॉल्बी डिजिटल प्लस और एक में डॉल्बी ऑडियो का सपोर्ट। तो यहाँ पे आपको Dolby vision out of the box आपको एक्स्ट्रा चीज देखने को मिल रही है। इसी के साथ ही साथ बात करें यहाँ पे पैनल के बारे में, तो पैनल की क्लियरिटी सिर्फ और सिर्फ अभी तक onida की tv में है, जहां पे वो आईपीएस पैनल यूज कर रहे हैं। Amazon Basics में क्या पैनल है मुझे भी नहीं पता क्योंकि ब्रांड ने अनाउंस नहीं किया है। akai का भी शायद लोग ये बोल रहे हैं लेकिन वो भी कंफर्म नहीं है, अगर कंफर्म होती तो मैं आपको बता देता। और बाकी ऑडियो आउटपुट तो तीनों tv का सेम है, तो यहाँ पे कुछ कमेंट करके मतलब नहीं है। बाकी काफी सिमिलरिटीज है tv में, लेकिन जो डिफरेंस है मैंने बता दिया। और अब सवाल उठता है ये कौन सी tv ले ये तीनों में से, तो यहाँ पे मेरा रिकमेंडेशन होगा आप Amazon Basics के साथ ही जाइए, क्योंकि यहाँ पे आपको higher resolution future proof TV, Dolby vision और डॉल्बी एटमॉस का सपोर्ट मिल रहा है, जो मैं आपको रिकमेंड करूंगा। तो आप Amazon Basics के साथ जाइए। और ये ब्रांड को लेके आप कंफ्यूज मत होना कि भाई akai एक अच्छा ब्रांड है, onida एक अच्छा ब्रांड है या फिर amazon नया है। तीनों टीवियां सेम है, सिर्फ और सिर्फ ब्रांड अलग है। बाकी अगर ब्रांड हटा दूं वहां से तो आपको पहचानना भी बहुत ही मुश्किल हो जाएगा कौन सी tv कौन से ब्रांड की है, क्योंकि देखने में भी tv लगभग 99% सेम लगती है। सिर्फ डिफरेंस होगा तो टेबल टॉप स्टैंड का होता है बस, बाकी सब कुछ सेम है। तो यहां पे ब्रांड को लेकर कंफ्यूजन मत क्रिएट कीजिए। अगर आपको tv लेना है तो मेरा रिकमेंडेशन होगा Amazon Basics. तो दोस्तों कैसा लगा ये कंपैरिजन मुझे जरूर बताइए कमेंट सेक्शन में। अगर आप tv को परचेस करना चाहते हो तो इसकी जो बाइंग लिंक है डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी, वहां से आप जाके परचेस कर सकते हो। इसी के साथ ही साथ अगर ये वीडियो अच्छा लगा है तो लाइक ठोको, लाइक जरूर कर कीजिए, शेयर कीजिए, सब्सक्राइब किया है कि नहीं हमारे चैनल पे, क्योंकि हम आपके लिए इंटरेस्टिंग वीडियो तो लेके आते रहते हैं। और अगर आप चाहते हो कि ये tv को जब मैंने बात की है कि एक लाइव रिव्यू करूं आपके सामने, तो मुझे जरूर बताइए कमेंट सेक्शन में। कोशिश करेंगे ब्रांड से बात करके tv मंगवाने के लिए। हालांकि मैं उतना बड़ा यूट्यूबर तो नहीं हूं, लेकिन कोशिश करने में क्या जाता है, बस आपका सपोर्ट चाहिए। तो बस मिलते हैं अगले वीडियो में। Till then keep smiling and keep watching Happy Guide. Bye bye.